चलिए दोस्तों बात करते हैं IRCTC के बारे में। बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है, बट कहीं ना कहीं जिस तरीके से लगातार हमें डाउन मोमेंटम इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है, तो इस समय सबसे बड़ा सवाल ये निकल के आ रहा है कि स्टॉक्स के अंदर और भी नीचे के लेवल मिलेंगे। तो अगर काफ़ी सारे निवेशक तो तैयार भी बैठे हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि अगर नीचे के लेवल हम लोगों को दिखाई देते हैं तो हम लोग इसके अंदर खरीदारी करेंगे और लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा मोमेंटम जैसे ही देखने को मिलेगा तो रिटर्न हमारे ठीक ठाक बनते हुए नजर आएंगे। बट दोस्तों मैं आपको एक बात बिल्कुल क्लियर कर देना चाहता हूँ, बाजार के अंदर काफ़ी सारे दिग्गज बैठे हुए हैं और लगातार स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को अप ट्रेंड की तरफ जो है इशारा करते हुए नजर आ रहे हैं। हाँ, ये बात ज़रूर है जिस तरीके से कोविड नाइन्टीन के दौरान ट्रेन प्रभावित होती हुई नजर आई हैं, बिजनेस चौपट होता हुआ नजर आया, जिसकी वजह से हमें इन स्टॉक्स के अंदर भी काफ़ी गिरावट देखने को मिली। बट वापस से जो है ट्रैक पर ये सारे शेयर्स हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं। हाँ, ये बात ज़रूर है कि अभी जो सिचुएशंस हम लोगों को देखने को मिल रही है कोविड नाइन्टीन की, तो कहीं ना कहीं जो है थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस हमें इन कंपनियों के अंदर देखने को मिल सकता है, लिहाजा देखा जाए तो कोविड की वजह से। अब अगर देखें तो लगातार जिस तरीके का मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है, तो बाजार के दिग्गज मानकर चल रहे हैं और कुछ ऐसे कारण निकल के आ रहे हैं जिसकी वजह से उम्मीद यही जताई जा सकती है कि स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को और भी ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे। तो वो क्या कारण निकल के आ रहे हैं वो मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। तो देखिए, आई I F L securities की तरफ से बताया गया है कि लगभग अर्निंग पर शेयर 24% अपसाइड मूवमेंट हम लोगों को देखने को मिल रहा है एफ वाई ट्वेंटी से लेकर और लगभग 23 तक। तो इन्होंने 3 साल का प्रोस्पेक्टस यहाँ पे लेकर चल रहे हैं। तो देखिए, यहाँ पे मैं 4 पॉइंट आपके सामने रखने वाला हूँ। फिलहाल में दोस्तों जिस तरीके से आपने देखा है कि लगातार ग्रोथ देखने को मिल रही है, कंपनी बहुत बढ़िया है और रिटर्न भी अच्छे खासे बनते हुए नजर आ रहे हैं। तो क्या वाकई में हमें इस कंपनी के अंदर घुसना चाहिए या अभी बाहर बैठ के वेट करना चाहिए, देखना चाहिए और लोग क्या काम कर रहे हैं, F I S D I S की एक्टिविटी किस तरीके से देखने को मिल रही है। तो फिलहाल में सारी चीज़ों का ANALYSIS कर लेना चाहिए। देखिए, 2 दिन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे लिए, सैटरडे और संडे। कहीं जाकर ANALYSIS करने के बाद में तब हम पूरे वीक में अच्छा खासा मुनाफा बुक करते हैं या फिर और बहुत सारी एक्टिविटी हम करते हैं STOCK MARKET के अंदर। तो आपको ये सारी चीज़ें सही तरीके से ANALYSIS कर लेनी चाहिए। इससे पहले मैं एक बात और कहना चाहूँगा दोस्तों, इसी तरीके के नॉलेजेबल वीडियो कंटेंट लगातार इस चैनल पर प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि कोई भी कंटेंट आपसे मिस ना हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रख सकते हैं और साथ ही में बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। दूसरी बात यह है कि अब देखिए, मैं जो 4 पॉइंट हैं वो रखने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो ये है कि ऑनलाइन टिकटिंग, देखिए आपने देखा होगा कि लगभग 4-5 साल पहले या फिर 7 साल पहले, 8 साल पहले तो ऑनलाइन टिकटिंग की जो व्यवस्था थी वो हम लोगों को इतनी नहीं दिखाई देती थी। अब क्या था कि उस समय खिड़की पर जाने के बाद में ही लोग बाग अपना टिकट जो है बुक कराते थे, उसके बाद में ट्रेन में सफ़र करते थे।
तो देखिए कहीं ना कहीं ऑनलाइन टिकटिंग से क्या है कि कंपनी को डायरेक्ट पैसा मिलता है और जो है ईजिली जो है सुविधाएं भी आसान हो गई हैं। तो कहने का मतलब ये कि डायरेक्ट जो है लोगों का रुझान भी बनने लगा है। बहुत से लोग जो ट्रेन में सफ़र भी नहीं करते थे, पहले सोचते थे कि भाई ट्रेन में सफ़र करना है तो पहले टिकट टिकट लो, खिड़की पर जाके वहाँ पे लंबी लाइन में लगना पड़ेगा। तो कहीं जाके ये सारी चीज़ें हम लोगों को आसान होती हुई नज़र आ रही हैं। तो नॉर्मल सी बात है कि इससे सीधा सा इफेक्ट पड़ रहा है बिजनेस पे। दूसरी बात यह है कि आपने देखा होगा कि पहले क्या था कि जो ट्रेन हम लोगों को दिखाई देती थी उनके अंदर कोचेस भी एक लिमिटेड जो है संख्या में हम लोगों को दिखाई देते थे। तो कहीं ना कहीं सेकंड क्लास के जो या थर्ड क्लास के या फर्स्ट क्लास के कोचेस के अंदर भी हम लोगों को बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। इससे भी क्या है कि पैसेंजर्स बैठेंगे तो कहीं ना कहीं कंपनी का बिजनेस ही हम लोगों को बढ़ता हुआ नजर आया। यहाँ पर इन्होंने यही सारी चीज़ें जो है रखी हैं। दूसरी चीज़ क्या है, तो इन्होंने यहाँ पे बताया है कि इन्होंने increase in capacity in PWD यानी कि पैकेज ड्रिंकिंग वाटर सेगमेंट के अंदर जो है कैपेसिटी को बढ़ाया है, जिसकी वजह से भी इफेक्ट पड़ रहा है सीधे सीधे कंपनी के बिजनेस के अंदर। और अगर देखें तो अगला पॉइंट निकल के आ रहा है रिजम्पशंस ऑफ प्राइवेट ट्रेन्स। दोस्तों आप जानते हैं कि जिस तरीके से काफ़ी सारी ट्रेन जो है रोक दी जाती हैं और उसके बाद में उन्हें फिर वापस से स्टार्ट किया जाता है। तो अब काफ़ी सारी ट्रेन जो है दोबारा से स्टार्ट हुई हैं, तो उससे भी क्या है कि कस्टमर्स बढ़ेंगे, पैसेंजर्स बढ़ेंगे, तो कंपनी के बिजनेस के अंदर ही हम लोगों को इफेक्ट देखने को मिलेगा। फिलहाल अगर देखा जाए तो कोरोना वायरस के सिचुएशन देखने को मिल रही है। हाँ, ये बात जरूर है कि अप एंड डाउन आपको कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है, बट कहीं ना कहीं अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोगों को दिखाई दे रही है। अच्छा खासा मोमेंटम आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिलेगा। जैसे कि इन्होंने यहाँ पे बताया है कि 24% यानी कि 24% का E P S C A G R लगभग एफ आई ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी थ्री तक यहाँ पे कैलकुलेट करके चल रहे हैं, तो बहुत ही बड़ा प्रॉस्पेक्टस कंपनी के लिहाज से इसमें हम लोगों को दिखाई दे रहा है। अब देखिए अगर शेयर की बात करें तो सोलह सौ चौबीस रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। चाल देखिए चार्ट पैटर्न में आपको पता चल जाएगा कि स्टॉक्स के अंदर किस तरीके की चाल हम लोगों को दिखाई दे रही है। देखिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ इससे पहले दोस्तों, कभी भी किसी भी कंपनी के अंदर अगर आप निवेश कर रहे हैं, सही तरीके से ANALYSIS भी कर लेते हैं, तो आपको दो तीन चीज़ें देख लेनी चाहिए। कंपनी का चार्ट किस तरीके का है, चार्ट को आपको ज़रूर ऑब्जर्व कर लेना चाहिए। उसके बाद में कंपनी के फंडामेंटल्स हम लोगों को किस तरीके से दिखाई दे रहे हैं। अब देखिए फंडामेंटल्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं, चाहे वो आपके टेक्निकल ANALYSIS हों, चाहे आपका फंडामेंटल्स ANALYSIS हो, कंपनी के ऊपर कर्जा किस तरीके का है, उसके नतीजे किस तरीके के आए हैं, उसके बोरोइंग्स कितनी हैं, सारी चीज़ें आपको सही तरीके से ANALYSIS कर लेनी चाहिए। आजकल सारी चीज़ें आपको अवेलेबल मिल जाएंगी गूगल पे, कहीं भी आपको जो है जाने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको थोड़ा सा समय निकालना है और जो है कंपनी के बारे में रिसर्च करनी है और उसके बाद में जो है आपको जुड़ जाना है। और फिर भी आपको देखना है कि F I S D I S की एक्टिविटी किस तरीके की दिखाई दे रही है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि एफ I S लगातार जो है बिकवाली करते हुए नजर आ रहे हैं या फिर खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो हम लोगों को ट्रेंड भी जो है देखना है। तो फिलहाल में दोस्तों अगर बात करें IRCTC के बारे में तो लगभग सोलह से चौबीस रुपये के आसपास ये स्टॉक इस समय हम लोगों को दिखाई दे रहा है। देखिए एक छोटी सी बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले तो आपको एक चीज़ समझनी है। देखिए स्टॉक्स के अंदर जो हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी इससे पहले, यानी कि जो हम लोगों का जो बावन वीक हाई दिखाई दे रहा है वो लगभग दो हज़ार तिहत्तर रुपये के आसपास बनता हुआ नजर आया था। गिरावट काफ़ी हो चुकी है, मान के चल सकते हैं कि अप्रोक्सीमेट लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हम लोगों को गिरता हुआ नजर आया था। लगभग सोलह सौ रुपये के आसपास इस समय स्टॉक्स दिखाई दे रहा है, तो पाँच सौ रुपये गिर चुका है। पहली बात तो यह है कि काफ़ी सारे निवेशक ये सोच के चल रहे होंगे कि भाई पाँच सौ रुपये गिरा हुआ है, स्टॉक्स को बाई कर लीजिएगा। तो देखिए, मैं आपको एक बात बिल्कुल क्लियर बता देना चाहता हूँ कि स्टॉक्स के अंदर हाई लो कुछ भी नहीं होता है, कितना भी गिर सकता है और कितना भी बढ़ सकता है। तो ये चीज़ आपको अपने माइंड में बैठा लेनी है। फिलहाल में चार सौ पाँच सौ रुपये गिरा हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं है कि और नहीं गिर सकता, डेफिनेटली गिर सकता है, क्योंकि गेम जो पलटते हैं वो F I S, D I S और प्रमोटर्स और बाकी बचे बड़े-बड़े दिग्गज, यही गेम पलटते हैं। क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि इनकी ही सबसे ज़्यादा होल्डिंग होती है, बाकी बचे पब्लिक की होल्डिंग आपको पता ही है आजकल कितनी होती है, तो आम निवेशक तो कम ही होते हैं। तो इसी लिहाज से आपको जो है सतर्क होकर किसी भी कंपनी के अंदर ट्रेड करनी चाहिए। बहरहाल अगर देखें तो देखिए छः महीने के अंदर रुक रुक के अच्छी खासी तेज़ी भी हमें इसके अंदर देखने को मिली है। तेरह सौ बत्तीस रुपये के आसपास ये स्टॉक्स दिखाई दे रहा था, अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला था, सत्रह सौ के लेवल दिखाई दिए थे, वापस से जो है इसके अंदर गिरावट देखने को मिली। बट अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं हम लोगों को लग रहा है कि गिरावट ज़रूर हो, हो जा रही है, बट वापस से ये कंपनी हम लोगों को रिकवरी ज़रूर करके दिखा रही है। इसी तरीके से अगर ओवरऑल देखें तो ज़्यादा पुरानी तो ये कंपनी है नहीं। अभी अगर देखें तो 2019 के अंदर ये स्टॉक लिस्ट हुआ था N S C B S E के अंदर, और लगभग सात सौ अस्सी रुपये के आसपास जो हम लोगों को लेवल दिखाई दे रहे थे। उससे पहले भी लगभग 2000 के आसपास इसने जाने की कोशिश की थी, उसके बाद गिरावट हम लोगों को दिखाई दी, बट वापस से जो है मोमेंटम हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। हाँ दोस्तों, ये बात ज़रूर है कि अभी कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस का प्रकोप इस समय इंडिया के अंदर जारी है, पूरे वर्ल्ड के अंदर जारी है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं ट्रांसपोर्टेशन के अंदर जो हम लोगों को दिखाई देती हैं वो दिक्कतें अभी कुछ दिन और जो है जारी रहती हुई नज़र आ सकती हैं। बट ऐसा कभी नहीं होने वाला है कि ये दिक्कतें आपको लॉन्ग टर्म में इसी तरीके से चलती हुई नज़र आएंगी। कभी ना कभी इन सारी चीज़ों पर विराम लगता हुआ नज़र आएगा, कभी ना कभी ये सारी चीज़ें रुकती हुई नज़र आएंगी और उसके बाद से जो है वापस से ये स्टॉक्स भी ट्रैक पर आपको जो है चढ़ते हुए नज़र आने वाले हैं। हाँ, ये बात ज़रूर है, सोलह सौ का स्टॉक्स देखते ही देखते हो सकता है कि अब अगले आने वाले दो तीन महीने के अंदर एक हज़ार का पहुंच जाए। ये भी हो सकता है कि सोलह सौ का स्टॉक्स अगले दो तीन महीने के अंदर चौबीस सौ रुपये के आसपास आपको दिखाई देने लगे। तो आपको खरीदारी कहाँ की करके चलनी है, मैं आपको हर बार बताते रहता हूँ, आपको सिर्फ खरीदारी करके चलना है सिर्फ नीचे की, यानी कि स्टॉक्स के अंदर आपको उतनी ही क्वांटिटी खरीदनी है कि नीचे अगर चौदह सौ पहुंच जाएगा चलो ठीक है मैं यहाँ पे इतनी क्वांटिटी इसके अंदर ऐड कर लूँगा, बारह सौ पहुंच जाएगा तो यहाँ पे मैं इतनी क्वांटिटी इसके अंदर ऐड कर लूँगा, हज़ार पहुँच जाएगा तो भी मैं इसके अंदर इतनी क्वांटिटी ऐड कर सकता हूँ। तो मैंने सिर्फ तैयारी नीचे की करके चली है, तो इसके अंदर जो सिर्फ तैयारी नीचे की करके चलता है असलियत में उसी को अच्छा खासा मुनाफा जो है किसी भी कंपनी से मिल जाता है। खैर अगर देखा जाए तो IRCTC तो वैसे भी गोल्डन कंपनी है, बेहतरीन जो है मोमेंटम इसके बिजनेस के अंदर लगातार हम लोगों को दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पे मैं आपको जो सारी बातें मैंने बताई हैं कि नॉर्मली बताई हैं, मैंने यहाँ पे फंडामेंटल ANALYSIS करके नहीं दिखाया है, बट कहीं ना कहीं आप जो है फंडामेंटल सारे चेक कर सकते हैं।
सब कुछ अवेलेबल है। आप मनी कंट्रोल की साइट पर जाइएगा, IRCTC टाइप कीजिएगा, सारी चीज़ें आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, लेके उसके क्वार्टरली नतीजों से या फिर उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न, सारी चीज़ आप वहाँ पर जाकर जो है ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं। चलिए लास्ट में एक इंपॉर्टेंट बात, एक मैसेज मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। देखिए, मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ। हो सकता है कि काफ़ी सारे निवेशक इस चीज़ पे ध्यान ना दें, खैर फिर भी मेरा एक फ़र्ज़ बनता है, ड्यूटी बनती है। देखिए, अगर हम किसी भी डीमेट अकाउंट के अंदर जो है जब अपना अकाउंट ओपन करा लेते हैं तो हम लोगों को पता भी होता है, कई बार नहीं भी पता होता है, तो काफ़ी सारी कंपनियां हमसे होल्डिंग पे ब्रोकरेज चार्ज वगैरह वसूलती रहती हैं। तो देखिए, कई बार छोटा-छोटा अमाउंट जो है इकट्ठा होकर बड़ा बन जाता है। मान के चलते हैं कि चलिए एक हज़ार रुपये हम जो है होल्डिंग पे जो है डिलीवरी चार्ज जो है हम दे देते हैं उस पर्टिकुलर कंपनी को, तो एक महीने में हम ये चार्ज दे रहे हैं। तो अगर मल्टीप्लाई किया जाए लगभग एक हज़ार को बारह से, तो बारह हज़ार रुपये हमारा बैठता है एक साल के अंदर। तो अगर हम STOCK MARKET के अंदर पाँच साल काम करते हैं तो लगभग सिक्सटी थाउजेंड के आसपास ये अमाउंट हमारा बैठ रहा है। तो दोस्तों, आपको इस अमाउंट को तो कम से कम बचाना ही चाहिए। ऐसी कंपनी के अंदर आप डीमेट अकाउंट ओपन कराइएगा जो आपसे होल्डिंग पे किसी भी तरीके का कोई भी चार्ज ना लें, फ्री जो है आपको फैसिलिटी प्रोवाइड कराएं। तो दोस्तों, एक कंपनी है, अगर आप चाहते हैं इस कंपनी के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना तो आप चाहें तो UPSTOX के साथ में जुड़ सकते हैं। लॉन्ग टर्म डिलीवरी बिल्कुल फ्री है और फिलहाल में कंपनी के अंदर एक ऑफर भी चल रहा है, कंपनी ओपन कर रही है फ्री में डीमेट अकाउंट, यानी कि अकाउंट ओपनिंग के लिए किसी भी तरीके का ये चार्ज नहीं ले रही है। तो अगर आप चाहते हैं इसके अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.